jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। मई में चार चरणों में Jharkhand पंचायत चुनाव। Jharkhand पंचायत चुनाव मई जून में होना तय है। पंचायती राज विभाग तथा राज्य निर्वाचन आयोग की अब तक की तैयारी के अनुसार पंचायत चुनाव विभिन्न जिलों में एक से चार चरणों में होगा। चारों चरण का मतदान मई माह में ही पूरा होगा तथा जून माह में परिणाम जारी होगा। किसी भी जिला में अधिकतम चार चरणों में चुनाव होगा। यह मतदाताओं की संख्या, मतदान केंद्रों की संवेदनशीलता तथा उपलब्ध सुरक्षा बलों के आधार पर तय किया गया है। इधर पंचायती राज विभाग ने बिना ओबीसी आरक्षण को लेकर पंचायत चुनाव कराने से संबंधित अधिसूचना शुक्रवार को जारी कर दी है। इसके तहत सभी जिले के गजट में अधिसूचित अन्य पिछड़ा वर्ग ओबीसी को यथास्वरूप रखा जाएगा। Jharkhand में हीट वेव। Jharkhand में गर्मी का असर लगातार बढ़ता जा रहा है। पिछले 24 घंटे के दरमियान Ranchi का अधिकतम 38.6 डिग्री जबकि न्यूनतम 22.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। रविवार को राजधानी Ranchi समेत आसपास के जिलों में मौसम शुष्क रहेगा और आसमान भी साफ रहेगा। हालांकि उत्तर पूर्वी हिस्से में कहीं-कहीं आंशिक बादल छाए रहने का पूर्वानुमान किया गया है, जबकि शेष हिस्सों में आसमान साफ रहेगा। लोबिन हेम्ब्रम का शक्ति प्रदर्शन, सरकार हिला कर रख देंगे। Jharkhand में 1932 के खतियान को आधार बनाते हुए स्थानीय नीति लागू करने और शराबबंदी की मांग कर रहे झामुमो विधायक लोबिन हेम्ब्रम के तेवर तल्ख होते जा रहे हैं। उनके बागी रवैये ने झामुमो की नींद हराम कर दी है। hemant सोरेन की सरकार को असहज कर दिया है। बता दें, लोबिन हेम्ब्रम हाथ में झामुमो अध्यक्ष की तस्वीर लेकर Jharkhand के गांवों में घूम रहे हैं, रैली कर रहे हैं और लोगों को अपनी मांगों पर गोलबंद कर रहे हैं। उधर झामुमो के दिग्गज नेता स्टीफन मरांडी को सफाई देनी पड़ रही है कि दिसोम गुरु शिबू सोरेन ने लोबिन हेम्ब्रम को ऐसी कोई गतिविधि चलाने की इजाज़त नहीं दी है। अपने ही नेताओं की बयानबाजी के कारण झामुमो कार्यकर्ता असमंजस में हैं। वह समझ नहीं पा रहे कि स्टीफन मरांडी सच बोल रहे हैं या विधायक लोबिन हेम्ब्रम, क्योंकि दोनों ही पार्टी के पुराने नेता हैं। रामगढ़ में नक्सलियों ने ट्रैक्टर जेसीबी जलाया। रामगढ़ जिले के मांडू प्रखंड अंतर्गत वेस्ट बोकारो ओपी क्षेत्र के लाइको काठीटांड़ स्थित अजय मेहता के चिमनी ईंट भट्ठे में शनिवार की देर रात हथियारबंद नक्सलियों ने जमकर उत्पात मचाया। नक्सलियों ने भट्ठा परिसर में खड़े एक जेसीबी मशीन, एक ट्रैक्टर और एक बाइक को आग के हवाले कर दिया। घटना को अंजाम देने के बाद जाते जाते नक्सलियों ने मजदूरों को धमकी दी कि रविवार से अगर यहां काम होगा तो सभी को गोली मार देंगे।
धनबाद रेल मंडल में पकड़े गए चार लाख ग्यारह हजार बेटिकट यात्री। भारतीय रेलवे की तमाम कोशिशों के बावजूद ट्रेनों में बिना टिकट यात्रा करने का सिलसिला जारी है। धनबाद रेल मंडल में यह कुछ ज़्यादा ही है। इस रेल मंडल में वित्तीय वर्ष 2021-22 के मार्च तक चार लाख ग्यारह हजार बेटिकट यात्री पकड़े गए हैं। इन यात्रियों से 18 करोड़ अट्ठासी लाख रुपए की वसूली बतौर जुर्माना की गई। धनबाद रेल मंडल के ग्रेड कोड सेक्शन और सीआईसी सेक्शन अंतर्गत Jharkhand, बिहार एवं उत्तर प्रदेश के कई रेलवे स्टेशन आते हैं। मस्जिदों से लाउडस्पीकर हटा लेने की चेतावनी पर झारखंडी मुसलमानों ने जताई नाराजगी। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के प्रमुख राज ठाकरे ने महाराष्ट्र में मस्जिदों से शीघ्र लाउडस्पीकर हटा लेने की चेतावनी दी है। ऐसा नहीं करने पर मस्जिदों के सामने हनुमान चालीसा का पाठ शुरू करने की धमकी भी दी है। राज ठाकरे ने कहा है कि मैं नमाज के खिलाफ नहीं हूं, लेकिन सरकार को मस्जिद के लाउडस्पीकर हटाने पर फैसला लेना चाहिए। मैं अभी चेतावनी दे रहा हूं, लाउडस्पीकर हटाओ वरना मस्जिद के ठीक सामने लाउडस्पीकर लगाकर हनुमान चालीसा बजाएंगे। मनसे प्रमुख के इस बयान पर Jharkhand के मुसलमानों ने तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। मुसलमानों ने राज ठाकरे के बयान को देश में सांप्रदायिक उन्माद फैलाने वाला बताया है। कहा है कि मनसे प्रमुख की भाषा समाज में नफरत फैलाने वाली है, उनके खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जानी चाहिए। मिनी पंजाब होटल में Jharkhand के रामगढ़ की महिला से दुष्कर्म। जमशेदपुर के एमजीएम थाना अंतर्गत एनएच तैंतीस स्थित मिनी पंजाब होटल में ठहरी रामगढ़ की महिला ने अपने सहकर्मी पर दुष्कर्म करने का आरोप लगाया है। घटना 15 मार्च की है। महिला ने सहकर्मी प्रदीप कुमार राम उर्फ राणा के खिलाफ एमजीएम थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई है। महिला ने आरोप लगाया है कि कोल्ड ड्रिंक में नशीला पदार्थ मिलाकर उसके साथ दुष्कर्म किया गया। अश्लील फोटो और वीडियो बनाने की भी आशंका जाहिर की है। पुलिस मामले की जांच कर रही है। Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर बीजेपी व कांग्रेस के कार्यकर्ता आपस में भिड़े। Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर आज रविवार को बीजेपी व कांग्रेस के कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए। बीजेपी सांसद जयंत सिन्हा और कांग्रेस युवा मोर्चा के अध्यक्ष Ranchi एयरपोर्ट पर आगमन को लेकर बीजेपी व कांग्रेस के कार्यकर्ता स्वागत के लिए जुटे थे। तभी नारेबाजी को लेकर बीजेपी व कांग्रेस के कार्यकर्ताओं में भिड़ंत हो गई। Jharkhand की राजधानी Ranchi के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पर रविवार को कांग्रेस और बीजेपी के कार्यकर्ता आपस में भिड़ गए। सरहुल पर्व में सखुआ के पेड़ को पूजने की मान्यता। सरहुल आदिवासियों की परंपरा, संस्कृति, रहन सहन से जुड़ा हुआ पर्व है और इस समाज के लोग हर शुभ काम इसके बाद ही शुरुआत करते हैं, चाहे वो खेती बाड़ी का काम हो या फिर कोई अन्य काम।
यहाँ तक कि किसी भी काम में नए पत्ते का उपयोग भी इस पर्व के बाद ही किया जाता है। वैसे भी आदिवासी समाज हमेशा से ही प्रकृति का पूजक रहा है। ये पर्व न सिर्फ पर्यावरण को बचाने का त्यौहार है, बल्कि संस्कृति, सभ्यता, एकता और अखंडता को भी बनाए रखने का प्रेरणा देता है। बता दें, इस दिन सखुआ पेड़ की खास तौर से पूजा की जाती है। सरहुल को लेकर Ranchi में भारी वाहनों की नो एंट्री। सरहुल शोभा यात्रा के मद्देनजर 4 मार्च को राजधानी की यातायात व्यवस्था और वाहनों के रूट में बदलाव किया गया है। इस दिन सुबह छः बजे से रात बारह बजे तक शहर में भारी वाहनों का प्रवेश वर्जित रहेगा। इसको लेकर ट्रैफिक एसपी ने आदेश जारी किया है। इसके तहत बाहर से आने वाली भारी वाहनों को रिंग रोड और खेलगांव होते हुए शहर के बाहर से ही निकलने की व्यवस्था की गई है। वहीं राजधानी के विभिन्न क्षेत्रों से निकलने वाले सरहुल जुलूस की वजह से शहर की कई अंदरूनी सड़कों पर नो एंट्री लगाई जाएगी। एचईसी का बैंक अकाउंट होगा फ्रीज। होल्डिंग टैक्स के बड़े बकायेदारों पर Ranchi नगर निगम ने कार्रवाई शुरू कर दी है। इसकी शुरुआत राजधानी Ranchi की सबसे बड़ी कंपनी एचईसी से होने जा रही है। एचईसी पर टैक्स मद में Ranchi नगर निगम के अठारह पॉइंट दो नौ करोड़ रुपए बकाया है। नगर निगम ने एक दर्जन से अधिक बार नोटिस दिया है। इसके बावजूद कंपनी ने टैक्स के रूप में कंपनी को एक रुपये का भी भुगतान नहीं किया। अब नगर निगम एचईसी के अकाउंट को फ्रीज करने की तैयारी कर रहा है। केंद्र ने मनरेगा मजदूर दर बढ़ाई तो झारखंड सरकार ने की कटौती। भारत सरकार ने मनरेगा मजदूरों की मजदूरी बढ़ा दी है। झारखंड के मजदूरों के लिए मजदूरी दर एक सौ अंठानवे रुपया से बढ़कर दो सौ दस रुपये किए गए हैं। केंद्र सरकार ने बारह रुपये की बढ़ोतरी की है। वहीं राज्य सरकार पहले जहां इसमें सत्ताईस रुपया देती थी, उसे घटाकर अब पंद्रह रुपया कर दिया गया है। यानी राज्य सरकार ने बारह रुपये मजदूरी कम कर दी है। यह रेट एक अप्रैल से प्रभावी है। विधायक लोबिन हेम्ब्रम की परीक्षा आज। खतियान को लेकर झामुमो के विधायक लोबिन हेम्ब्रम में बोरियो में तीन अप्रैल को रैली आहूत की है। हालाँकि झामुमो ने इस रैली से किनारा कर लिया है। खबर है कि झामुमो के कार्यकर्ताओं को इसमें हिस्सा नहीं लेने का निर्देश दिया गया है। जो जाएँगे उसे पार्टी द्वारा अनुशासनहीनता समझा जाएगा, ऐसी हिदायत दी गई है। हालाँकि झामुमो के वरिष्ठ नेता सुप्रिय भट्टाचार्य ने कहा है कि यह पार्टी की रैली ही नहीं है तो पार्टी के अनुशासित कार्यकर्ता इसमें क्यों शामिल होंगे। पार्टी का कार्यक्रम चार अप्रैल को हजारीबाग में है। बोरियो में किसी तरह का कोई कार्यक्रम पार्टी का नहीं है। लोबिन जो कर रहे हैं वो उनका निजी कार्यक्रम होगा। झारखंड में तीन पत्नियों के विवाद में पति की हत्या। झारखंड के जमशेदपुर स्थित गुंडाबादा के माडोतोलिया निवासी लादू हाईबुरु की हत्या उसकी पहली पत्नी के भाई ने तीन दोस्तों के साथ मिलकर कर दी थी।
पुलिस ने लादू हाईबुरु का शव डुमरिया थाना के छोटा बोतला गांव के पास एक कुआं से बरामद कर लिया है। शव पूरी तरह गल चुका है। पुलिस ने लादू के साले सिगराई सोय उर्फ मुद्दू, सनातन सोय के अलावा दो नाबालिगों को भी गिरफ्तार किया है। टीटीपीएस से बिजली का बम्पर उत्पादन। झारखंड सरकार का महत्वपूर्ण लोक उपक्रम ललपनिया स्थित तेनुघाट थर्मल पावर स्टेशन से बीते मार्च माह में बम्पर उत्पादन दर्ज किया गया है। खास बात यह है कि अफसरों कर्मियों को करीब सवा दो साल बाद बीते फरवरी माह में और फिर लगातार दूसरे महीने मार्च माह में इंसेंटिव नसीब हुआ है। बेहतर उत्पादन से प्रबंधन में खुशी है और इससे भी बेहतर उत्पादन की ओर मेहनत के लिए प्रबंधन कृत संकल्पित है। धन्यवाद।